सन्या स्वी वादु तो सनातनिय हिंदुों में एकता हो तो उसका नजारा क्या होता है इसका दर्शन करना है तो आओ कुछ दिन गुजारो बिहार में हमें तो यसा लग रहा भारत हिंदू राष्ट की ज्वाला बिहार से ही भवब करने है हमारा एक मत्र मत्र लच्छ है कि जन्ता का जहां भलाई हो वह ही हम अपना समय देते आप को इद मुबारक की इफतार मुझे राष्ट मुबारक बिहार की राष्धानी पटना में बाबा बागेश्वर का दिव्य दरबार लगा लोगों की परजिया निकली बागेश्वर सरकार ने सवालों के जवाब दिये और एलान कर दिया कि बिहार से ही पूरे देश में हिंदू राष्ट की जुवाला जले बिहार के लोग पिछडे और बिचडे नहीं है बिहार के लोग भक्ती से भरे हुए लोग है बिहार के लोग सनातन हिंदू एकता का पृतीक है और हमें तो यसा लग रहा भारत हिंदू राष्ट की ज्वाला बिहार से ही भवक गई है और एक दिन ऐसा आएगा पूरा भारत राम मैं होगा एक तरफ बिहार में बाबा बागेश्वर के दर्बार में उमड रही लोगों की भीड रिकॉर्ड तोड रही है पंडि धिरेंद्र शास्त्री को दर्बार में नहीं आने के लिए लोगों के हार जोड़ने पड़ रहे हैं वही दर्बार से पंडि धिरेंद्र शास्त्री के बयानों से बिहार में सियासत भी तेज हो रही है कि कलियुक के राजा हनमान जी है और हमें लगता है बागे सुर्बाला जी का दरबार लगता भी इसी लिए है कि अब दूसरे मजहब और धर्मों में भटकना और फटकना ना पड़े मेरे पागलो बिहार के पागलो एक बात याद रखना तुम्हारी जिंदिगी में अगर संकत है तो हमारे बागे सुर्बाला जी संकत मोचन है बिहार में बहस इस बात को लेकर भी हो रही है कि कौन से नेता बाबा के दर्बार में पहुँच रहे हैं और कौन से किनारा कर रहे हैं और इसके क्या-क्या सियासी मायने है ताजा विवाद इस बात को लेकर शुरू हुआ कि विहार के डिप्टिसियम तेरस्वी यादों को भी दर्बार में आने का दियोता मिला था लेकिन तेरस्वी की सियासत को बाबा बागेश्वर का दर्बार शायद सूट नहीं करता हनाकि दर्बार में नहीं जाने के तेजस्वी यादों के पैसले पर बीजेपी गर्में इससे पहले भी आरजेटी नेताओं ने बाबा के दर्बार का विरोध किया है बीजेपी ने आरोप लगाया कि तेजस्वी के शद्धा हनुबान दर्बार में नहीं बलकि तुस्टी करण भी आप कोई इद मुबारक की इफ्तार मुझे राष्ट मुबारक मुझे सनातन मुबारक मुझे विहार मुबारक हम उसको लोग रहे हैं तो कौन सा उनाह कर रहा है आप इफ्तार मनाएं हमें कोई दिक्कत नहीं कहा जा रहा है बाबा के दर्बार में भले ही भीडू बढ़ रही हो लेकिन तेरस्वी यादों के दर्बार में नहीं जाने की पीछे कुछ खास वज़े है कहा जा रहा है बाबा के दर्बार में बीजेपी के वोटर जादा उमर रहे बीजेपी नेता राम कृपाल यादों के प्रभाव वाले इलाके में बाबा का दर्बार लगा है तिरस्वी इस दर्बार में जाते हैं तो भिहार के M.Y. समेकरण पर इसका असर पड़ेगा और क्योंकि आरजेटी नेताओं ने पहले ही बाबा के दर्बार का विरोध किया था ऐसे में अगर तिरस्वी वहाँ पर पहुंसते हैं तो इसे मापी के तौर पर भी देखा दा सकता है इधर सियासी वयानबादी से अलग धिरेंद्र शास्त्री के दर्बार में चमतकार चल रहे हैं बाबा ने दावा किया है कि भारत में रहना होगा तो सीता राम कहना होगा अब तो अंग्रेज भी जो दिन भर हाउट डू यू करते थे वो भी सीता राम कर रहे हैं और एक दिन ऐसा आएगा भारत में रहना होगा तो सीता राम ही कहना होगा और हम मानेंगे ही नहीं चाहे हमारे प्रान चले जाएं जब तक हम भारत में राम राज्य की स्थापना का संकल्प पूरा नहीं करेंगे हम काम और सेबा करते ही रहेंगे फिल्हाल बिहार में बागेश और सरकार के दरबार के पटना में दो दिन बाकी हैं ऐसे में बयान भी आते रहेंगे और सियासत भी होती रहें विरोरीपोर्ट, सीमी.